हाय फ्रेंड्स, तो आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं first lecture on income tax, आपके लाइफ का Income Tax का पहला लेक्चर, ठीक है। एंड आपको गारंटी देता हूँ कि आपका ये सफ़र बहुत एंजॉयबल रहेगा, आपको बहुत मज़ा आएगा Tax पढ़ते समय। It's very interesting subject, ठीक है। चलो नाउ अभी पहले चैप्टर का जो नाम है वो है introduction to Income Tax act 1961, ठीक है। तो नोट्स आप सबके पास है ही, बट पहले मैं कुछ आपको बेसिक चीज़ें बताऊंगा एंड फिर अपन धीरे धीरे नोट्स पढ़ेंगे, ठीक है। चलो सो अभी आपको कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें मेरे को आपको दिखाना है एंड फिर अपन धीरे धीरे एक एक करके पढ़ना स्टार्ट करेंगे। चलो नाउ जरा पढ़ लीजिए, स्क्रीन पे आपको क्या दिख रहा है, है ना। Quotes from famous person, the hardest thing in the world is to understand income tax. मतलब देखना अपन जो सब्जेक्ट पढ़ने जा रहे हैं वो टेक्निकल है बट डिफिकल्ट नहीं है, एंड आप मेरे साथ पढ़ रहे हो, you will enjoy this subject, that is my 100% guarantee, ठीक है। चलो आगे और क्या बोलते हैं कुछ लोग, Income Tax जोक्स पढ़ लीजिए आप, आपके लिए जोक्स चाहिए। After one pays their income tax, one know how to how a cow feels after she has been milked, correct ना? क्योंकि Income Tax भरना किसी को पसंद नहीं है। इनकम आते समय बहुत अच्छा लगता है, लेकिन जब पे करते तो बेचारे को दर्द होता है, है ना। तो क्या करना चाहिए? कुछ नहीं, उसको पे करना है, क्योंकि गवर्नमेंट कैसे चलेगा फिर, करेक्ट ना। सो आपको जो इनकम मिला है उसमें से आपको कुछ पोर्शन देना ही है। अच्छा, कितना देना है अपन पढ़ेंगे इस चैप्टर में, सब कवर करेंगे, आप घाई मत करना। A fine is a tax for doing wrong, tax is a fine for doing well. आपने अच्छा काम किया, ईमानदारी से एथिकली पैसे कमाए, किसी का चीटिंग नहीं किया, उस पैसे पे गवर्नमेंट Tax लेती है। अच्छा, इलीगल है तो भी गवर्नमेंट Tax लेती है, मैं आगे आपको पढ़ाऊंगा ये, ठीक है ना। सो इनकम लीगल हो या इलीगल, गवर्नमेंट का कहना है कि तुमको मिला तो हमको भी चाहिए, सिंपल उनका प्रोविजन है। So they will take tax from you, ठीक है। चलो ये भी सिंपल था। आगे, born free tax to death. जन्म लेने के लिए इस दुनिया में कोई Tax नहीं बच्चों, लेकिन मरते दम तक आपको Tax देना है। बहुत प्रकार के टैक्सेस है, उसमें से अपन अपने सिलेबस में जितना है अपन सब पढ़ने वाले हैं, so nothing to worry at all. चलो नाउ अभी सबसे पहला क्वेश्चन आपने मेरे को पूछना चाहिए कि सर हम Tax क्यों पे करें, मेहनत मेरी है, इनकम मेरा है, मैं Tax क्यों पे करूं, है ना। ये क्वेश्चन काफ़ी लोग मेरे को पूछते हैं, मेरे काफ़ी सारे क्लाइंट मेरे को क्वेश्चन पूछते हैं, सर हम Tax पे क्यों करें।
है ना। मैं मेरी मेहनत से पैसा कमा रहा हूँ ना, वैसे नहीं है। उसका रीज़न है फिर देश कैसे चलेगा? आपको एक्सप्रेस हाईवे चाहिए, हाँ सर चाहिए, है ना, बेटर इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, अच्छे स्कूल कॉलेजेस गवर्नमेंट हॉस्पिटल चाहिए, यस, गवर्नमेंट की तरफ से सभी सर्विसेज चाहिए, यस, आपको सिक्योरिटी चाहिए, यस। तो ये गवर्नमेंट कहाँ से करेगा? So tax is nothing but source of revenue for the government. Tax is nothing but source of revenue for the government. ये पॉइंट आप चाहे तो लिख सकते हैं। सो ये चार मैंने आपको पर्पस दिया है, ये एग्जाम्पल है कि इन पर्पस के लिए गवर्नमेंट टैक्स कलेक्ट करती है। Maintenance of dam, security, railway, road, इसके लिए पैसा कहाँ से लाएंगे? तो आपसे जो पैसा लिया जाता है ना, उसी पे टैक्स करके, मतलब आपको जो इनकम मिलता है उस पर ही आपको टैक्स गवर्नमेंट को देना है। अभी जब मैं ऐसा बोलता हूँ ना, तो काफ़ी लोग काउंटर बैलेंस करते हैं, कॉमन मैन, और उनका कहना सही भी है। उनका कहना है कि सर मेरे को ये चीज़ समझ में नहीं आ रही है, अ, मैंने इनकम अर्न किया, ठीक है, मैं उस पर Income Tax दे रहा हूँ, ठीक है, उस पैसे से गवर्नमेंट ने रोड बनाए, वो भी ठीक है, अभी उस पर मेरे से टोल टैक्स क्यों लिया जाता है फिर, करेक्ट ना? वो मेंटेन करने के लिए। This that much money is not enough. ये जो आपसे पैसा कलेक्ट किया it's not enough, correct ना? इसलिए अलग अलग टैक्सेस भी लगाए जाते हैं। मैं आपको एक टैक्स पढ़ा रहा हूँ, है ना, जो है income tax, but there are various other taxes also levied and जिसका अलग अलग लॉजिक है। तो आपको सिलेबस में जितने टैक्सेस है उसका हर एक का मैं लॉजिक बताऊंगा कि ये टैक्स क्यों लाया गया, उसके पीछे की थ्योरी क्या है। ऐसे नहीं कि मैं पढ़ा रहा हूँ इसलिए तुम पढ़ रहे हो, that won't happen. सो ये आपका क्वेश्चन करेक्ट है, बट उसका पर्पस अलग रहता है, करेक्ट ना? आपने जो एक बार टैक्स दिया उसमें आप सोचो रोड पचास साल मेंटेन होगा क्या? नहीं। So they need recurring income, तो आपसे रिकरिंग Income Tax भी लिया जाएगा, उससे नए रोड भी बनवाए जाएंगे एंड मेंटेन भी किए जाएंगे। सो एक्सपांशन तो चलते ही रहता है, तो आपसे पैसा लिया ही जाएगा, करेक्ट ना? तो ये कहना सही है, बट कोई इलाज नहीं है, ठीक है। नाउ गवर्नमेंट को ये जो रेवेन्यू है ये दो फॉर्म में मिलता है, करेक्ट ना? अभी टैक्सेस क्यों कलेक्ट करते हैं मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अभी इसमें दो तरह के टैक्सेस है, आइए अपन जरा पढ़ते हैं। अच्छा, अभी आपको नोट्स पे ध्यान देने की जरूरत नहीं है, ठीक है, ये मैं सब पढ़ने वाला, आप चिंता मत करना। हम्म? चलिए काम करते हैं, पहला पॉइंट अपन पढ़ लेते हैं। आइए फर्स्ट पेज पे, मतलब बाद में प्रॉब्लम नहीं रहेगा। आइए पहला पेज है introduction to income tax act. यहाँ पे मैंने पूरा आपको सब इंडेक्स दिया है, मतलब इस चैप्टर में क्या क्या है मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ, एक ओवरव्यू दिया है। Now what is tax, चलो पढ़ लेते हैं अपन, बहुत सिंपल है। Tax is a mandatory payment to be made by people including corporate entity. People में अपन सब गरीब जनता आ गए एंड कॉर्पोरेट्स में कंपनीज आ गए। सो ये एक नया वर्ड ध्यान में रखना, जब भी मैं बोलूँगा कॉर्पोरेट एसेसी मतलब कंपनी एसेसी, एंड जब भी मैं Income Tax में बोलूँगा नॉन कॉर्पोरेट एसेसी मतलब अदर देन कंपनीज। तो ये नया वर्ड आप दिमाग में फिट कर देना, या you make a note somewhere कि corporate assessee means company assessee and non corporate assessee मतलब अदर देन कंपनी।
To the government. In words, it is necessary consideration for living in a civilized society. इस जग में अगर आपको जीना है तो Tax देना पड़ेगा मरते दम तक। The taxation structure of country can play vital role in the working of economy. Obviously government को आप अगर रेवेन्यू देंगे तो गवर्नमेंट का फायदा होगा, एंड फिर government can provide you various facility, जिससे आपका भी एक्सपेंशन होगा, मतलब आपको भी फायदा होगा, देश को भी फायदा होगा। Earlier every, every few people were paying income tax, hence government implemented very high rates. हाँ, मतलब, अ, after independence, let's say after 1947, correct ना, Tax रेट या उस समय आसपास Tax रेट 60% तक था, क्योंकि वहाँ पे कम लोग Tax देते थे। बट जैसे लॉ बदलते गए, लोगों को समझ में आ गया कि Tax देना बहुत ज़रूरी है, तो पीपल, काफ़ी लोगों ने Tax देना स्टार्ट कर दिया, फिर गवर्नमेंट रेट्स कम कर गए। तो एट प्रेजेंट अपने लिए हाईएस्ट Income Tax का रेट 30% है, मैं इंडिविजुअल की बात कर रहा हूँ, कॉर्पोरेट्स के लिए 30% एंड 40% है, एंड प्लस फ्यू एडिशंस भी है जो अपन इस चैप्टर में पढ़ेंगे। So by the end of this chapter आपको पूरा Tax स्ट्रक्चर समझ में आ जाएगा। सो थोड़ा पेशेंस रखना। एंड और एक चीज़, अपन ने अभी ये फर्स्ट लेक्चर स्टार्ट किया है, ठीक है ना, Tax सब्जेक्ट समझने के लिए आपको पहला पूरा चैप्टर कंप्लीट करना पड़ेगा, तब तक आपके माइंड में ऐसे बहुत सारे डाउट्स आएंगे छोटे-छोटे, बट जब मैं चैप्टर कंप्लीट करूंगा आई गारंटी आपके सभी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो थोड़ा दोस्तों पेशेंस रखना, क्योंकि ये बहुत ही नया सब्जेक्ट है और ये टेक्निकल सब्जेक्ट भी है, मैं इसे एक मिनट में आपको पूरा कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ा सकता, तो it's, it will take time. And frankly speaking not one chapter, जब 3 चैप्टर कंप्लीट हो जाएंगे ना पहले, तो आपको एक बहुत अच्छा कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा कि आपको ओवरव्यू समझ में आया कि अच्छा ये Tax में हमको पढ़ना है, करेक्ट ना। तो फ्रैंकली स्पीकिंग 3 चैप्टर तक थोड़ा इधर उधर हो सकता है, बट आफ्टर 3 चैप्टर आपको कॉन्फिडेंस ज़्यादा आएगा, आपको समझ में सब कुछ आएगा, समझने में अड़चन नहीं आएंगी। बट बोलते हैं ना एक सब्जेक्ट का एक आपको आइडिया नहीं आएगा तब तक, 3 चैप्टर पढ़ेंगे तो आपको समझ में पूरा आ जाएगा। चलो, तो यहाँ पे दिया है कि पहले कम लोग Tax पे करते थे, बाद में फिर ज़्यादा लोगों ने Tax पे करना स्टार्ट कर दिया तो गवर्नमेंट का रेवेन्यू बढ़ गया, एंड फिर बाद में उन्होंने क्या कर दिया, Tax रेट्स कम कर दिए। ठीक है, चलो now why government need taxes, ये मैंने आपको दिया है जो आप सबको पढ़ना है, है ना, एक बार पढ़ के छोड़ देना। Infrastructure, public welfare, school, hospital, then government subsidy देती है, अ, रेशन का देते ना, ग्रॉसरी वगैरह मिलता है तो उनका पैसा गवर्नमेंट भरती है, अ, गैस में आपको सब्सिडी देती है, तो government gives you lot many benefits, है ना, जो अपने को पता है, जो अपने को नहीं पता है, तो ये पैसा आता है Tax से। ठीक है, so tax is a major source of revenue for the government.
Now tax को दो पार्ट में डिवाइड किया है, one is direct tax and one is indirect tax. ठीक है, तो पहले अपन ये दो वर्ड समझते हैं कि direct Tax क्या है और indirect Tax क्या है। अभी अपन ने स्टार्ट किया है direct Tax, तो अपना पूरा फोकस इसके आगे direct Tax पे ही रहेगा। But I at least I introduce, uh, what is the difference between direct Tax and indirect Tax. ठीक है, आइए तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ पढ़ने जा रहे हैं, डिफरेंस कि दोनों में फ़र्क क्या है। ठीक है ना, basically what is direct Tax, पहले मैं एक एग्जाम्पल लिखता हूँ, Tax on income and, uh, ठीक है, so direct Tax is a tax on income and indirect is a tax on goods and services. यहाँ तक तो समझ में आ गया। हाँ, अभी ध्यान से सुनना मैं क्या बता रहा हूँ, मैं आपको डिफरेंस बता रहा हूँ, ये मैंने फीचर्स बताया आपको। ठीक है, अभी पहला अपन समझेंगे इस Tax का नाम, अ, direct Tax and indirect Tax क्यों रखा, शाहरुख खान सलमान खान क्यों नहीं रखा, तो अपन यहाँ से लॉजिक समझना स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो पहले मैं आपको एक, अ, indirect Tax का आपको मैं एग्जाम्पल देता हूँ ताकि फिर आपको direct Tax समझने में आसानी होगी। ठीक है, चलो तो अपन मैं पहला डिस्कस करूंगा indirect Tax. ठीक है, तो दोस्तों अपन एक एग्जाम्पल लेंगे, अ, एग्जाम्पल है टाटा मोटर्स का। ठीक है, टाटा मोटर्स जो है वो कार मैन्युफैक्चर है, कार मैन्युफैक्चर करके वो सेल करती है डीलर को, एंड डीलर सेल करता है अपने को, करेक्ट है ना। जब भी अपने को कार लेना है we approach nearest dealer and फिर हम डीलर को पैसे देके गाड़ी खरीदते हैं। ठीक है, तो टाटा मैन्युफ कंपनी जो है टाटा मोटर्स वो डीलर को सप्लाई करेगी एंड डीलर आपको सप्लाई करेगा, ये सबको पता है। अभी, अ, कार जो है वो गुड्स है एंड गुड्स पे लगता है जीएसटी, है ना। 1 जुलाई 2017 के बाद इंडिया में जीएसटी इंट्रोड्यूस हुआ, ये भी आप सबको पता है, कोई अड़चन नहीं है। ठीक है, अभी जीएसटी कैसे लगता है आप समझ लें जरा। अ, टाटा मोटर्स क्या करेगा, अभी टाटा मोटर्स पहले इनवॉइस किसको देगा, डीलर को देगा, करेक्ट ना।
Invoice to dealer along with GST. Tata Motors bill बना के देगा डीलर को कि भाई गाड़ी का कॉस्ट छः लाख रुपए तेरे लिए और उसके ऊपर जीएसटी, ठीक है। फिर डीलर क्या करेगा, सेम चीज़, dealer invoice to customer along with GST. मतलब यहाँ पे दो इनवॉइस बनेंगे, पहला इनवॉइस टाटा मोटर्स बना के देगा डीलर को एंड सेकंड इनवॉइस डीलर बना के देगा कस्टमर को, मतलब आपको बना के देगा। यहाँ तक समझ में आ गया? गुड। अभी आप सब सोच के बताओ जीएसटी रेवेन्यू किसका है, टाटा मोटर्स का है, डीलर का या गवर्नमेंट का है? थोड़ा सोच के बताओ। Tax is the revenue of government, correct, सही कहा आपने। सो, बोले डीलर कस्टमर से Tax कलेक्ट कर रहा है, टाटा मोटर्स Tax कलेक्ट कर रहा है, बट अल्टीमेटली वो जा रहा है गवर्नमेंट को। किसको जा रहा है? गवर्नमेंट को। तो यहाँ पे जो जीएसटी है, टाटा मोटर्स क्या करेगी, पे जीएसटी टू गवर्नमेंट। डीलर किसको पे करेगा जीएसटी? डीलर, डीलर पे टाटा मोटर्स को करेगा, करेक्ट ना। तो टाटा मोटर्स ने जो बिल में जीएसटी लगाया वो डीलर टाटा मोटर्स को पे करेगा एंड डीलर भी गवर्नमेंट को Tax पे करेगा। अच्छा, यहाँ पे दो दो बार Tax नहीं लग रहा है, डीलर खाली उसके प्रॉफिट पे जीएसटी लगाता है, वैल्यू एडिशन। मतलब टाटा मोटर्स ने छः लाख रुपए पे जीएसटी लगाया, डीलर का अगर मार्जिन पचास हज़ार रुपये है तो पचास हज़ार पे ही जीएसटी, अ, गवर्नमेंट लेती है, मतलब टोटल छः पचास पे जीएसटी आएगा, छः लाख टाटा मोटर्स से लिया जाएगा एंड पचास हज़ार जो डीलर का मार्जिन है वो उससे लिया जाएगा, ठीक है। अभी आप कैलकुलेशन में ध्यान मत दो, करेक्ट ना। मैं जब indirect Tax पढ़ाता हूँ तो मैं आपको ये सब बताऊंगा, करेक्ट ना, कि ये कैसे कैलकुलेशन होता है। अभी आप बस indirect Tax नाम क्यों रखा है इतना पे ध्यान दो, बाकी आप कोई कैलकुलेशन पे ध्यान मत दो, ठीक है। तो डीलर ने जो Tax कलेक्ट किया है, करेक्ट ना, कस्टमर से, उसमें से कुछ वो टाटा मोटर्स को दे चुका है एंड फिर उसका जो प्रॉफिट है उसके ऊपर वो Tax देगा गवर्नमेंट को, टाटा मोटर्स भी Tax देगी गवर्नमेंट को। So ultimately in all cases tax is going to government, ठीक है। तो गवर्नमेंट को देने वाला है डीलर, देने वाला है टाटा मोटर्स, लेकिन अल्टीमेटली पूरा बर्डन किस पे पास ऑन हुआ है? कस्टमर पे हुआ है। पूरा बर्डन किस पे पास ऑन हुआ है? कस्टमर पे हुआ है, क्योंकि डीलर ने जो टाटा मोटर्स को Tax दिया है वो वो कस्टमर से वसूल करता है। मतलब आपको Tax देते समय साढ़े छः लाख पे टोटल Tax देना है, करेक्ट ना, क्योंकि टाटा मोटर्स का कॉस्ट छः लाख है, डीलर का प्रॉफिट पचास हज़ार है। तो दोस्तों आप साढ़े छः लाख पे Tax दोगे डीलर को, उसमें से छः लाख का Tax वो कंपनी को देगा एंड कंपनी वो भर देंगी, एंड पचास हज़ार का जो है वो गवर्नमेंट को भर देगा। तो ये ऐसे बिलिंग होगा। और एक बार बताता हूँ, टाटा मोटर छः लाख का बिल बनाएंगे डीलर के नाम पे, छः लाख प्लस जीएसटी, डीलर आपको साढ़े छः लाख प्लस जीएसटी के बिल बना के देगा, डबल टैक्स नहीं होगा, करेक्ट ना। डीलर जो है खाली पचास हज़ार रुपये गवर्नमेंट को जीएसटी देगा एंड टाटा मोटर्स को छः लाख का जीएसटी टाटा मोटर्स को देगा। तो आपसे जो साढ़े छः लाख पे जीएसटी कलेक्ट किया गया है, छः लाख का जीएसटी टाटा मोटर्स को जाएगा, पचास हज़ार का जीएसटी डीलर के पास जाएगा एंड ये दोनों लोग गवर्नमेंट को पे कर देंगे, ये दो लोग गवर्नमेंट को पे कर देंगे। मतलब कुछ भी हो जाए अल्टीमेटली सोचो ये पैसा किसको मिला है, डीलर को मिला है, टाटा मोटर्स को मिला है या गवर्नमेंट को मिला है? गवर्नमेंट को मिला है, एकदम सही आंसर। एंड इसका अल्टीमेट बर्डन किसके ऊपर आया है? मैंने कहा था साढ़े छः लाख का बिल कस्टमर के नाम पे रेज होगा क्योंकि एंड यूज़र जो है वही जीएसटी भरता है। तो यहाँ पे एंड यूज़र अल्टीमेटली कंज्यूमर है, डीलर तो एक बीच में एजेंट है जो गुड्स खरीद के सामने पास ऑन कर रहा है। तो पूरा बर्डन साढ़े छः लाख का टैक्स तो आपसे ही वसूल किया जाएगा, खाली गवर्नमेंट को भरते समय दो लोग भरेंगे, बट पूरा साढ़े छः लाख का टैक्स आपको ही देना है। मतलब बर्डन इनडायरेक्टली आपके ऊपर आ रहा है, इसलिए उसको बोलते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। इसलिए इसको क्या बोला जाता है, indirect tax, because burden indirectly आपके ऊपर आता है। एंड इससे सिंपल एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ, अगर ये नहीं समझा तो बहुत सिंपल है। आपने मेरा लाइव क्लास ज्वाइन किया है या pen drive classes, let's say live class join किया है, उसमें आपका फीस है thirty thousand plus G S T eighteen percent, so आएगा थर्टी फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड। आपने मेरे को दे दिया, करेक्ट ना। उसमें से पाँच चार सौ हम गवर्नमेंट को पे करते हैं, उसमें से पाँच चार सौ हम गवर्नमेंट को पे करते हैं। बताओ ये हमने हमारे जेब से दिया या आपकी जेब से दिया? करेक्ट, आपकी जेब से हमने गवर्नमेंट को दिया। तो इनडायरेक्टली बर्डन आपके ऊपर पास हो रहा है, गवर्नमेंट को VIPUL SHAH दे रहा है, बट मैं बर्डन आपके ऊपर शिफ्ट कर रहा हूँ, इनडायरेक्ट टैक्स, जिसका बर्डन आपके ऊपर इनडायरेक्टली आता है, आप डायरेक्टली गवर्नमेंट को पे नहीं कर सकते। अभी काफ़ी लोगों को डाउट होगा, सर हम क्यों नहीं पे कर सकते, हम आपको तीस देंगे, गवर्नमेंट को पाँच चार सौ देंगे, मेरे को अड़चन नहीं है, बट देन हर एक बंदे को इंडिया में जीएसटी का नंबर लेना पड़ेगा, क्योंकि only register person can pay GST to government. तो खाली एक क्लास के एडमिशन के लिए आप जीएसटी नंबर लोगे क्या? तो इंडिया में जितने भी एंड यूजर है, अगर आपके घर में दस लोग हैं, हर एक आदमी कुछ ना कुछ डेली खरीदी करता है, तो आपके घर में दस जीएसटी के नंबर होंगे एंड कंप्लायंस बहुत बढ़ जाएगा, बहुत ज़्यादा, मतलब कोई भी मैनेज नहीं कर पाएगा, किसी के लिए प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। इसलिए आपका बर्डन हमारे ऊपर शिफ्ट किया है, क्योंकि हमारे पास जीएसटी नंबर है और हम तो बिजनेस करने बैठे हैं, तो will do all the compliance, but as a consumer तुम एक बार परचेस करना है तो क्या उसके लिए जीएसटी नंबर लोगे क्या, है ना, बेवकूफ़ी का काम है। इसलिए गवर्नमेंट ने ये बर्डन हमारे ऊपर रखा, ये उसका मैंने आपको लॉजिक बताया है।
ये मैंने उसका आपको क्या बताया, लॉजिक बताया। तो this is how, uh, indirect tax works. तो और एक बार बताता हूँ, ये indirect tax क्यों बोला जाता है, क्योंकि इसका बर्डन इनडायरेक्टली आपके ऊपर ही आता है। आप डायरेक्टली गवर्नमेंट को पे नहीं करते, आप मेरे को पे करोगे, मैं आपके बिहाफ पे गवर्नमेंट को पे करूँगा। लेकिन whereas now I will come to direct tax. ध्यान देना दोस्तों, direct Tax जो है ना, ये आप आपके इनकम पे डायरेक्टली गवर्नमेंट को देते हो, आप मेरे को नहीं देते। फॉर एग्जाम्पल आपके पेरेंट्स या तो जॉब करते रहेंगे, बिजनेस करते रहेंगे, whatever they are doing, whatever income they are earning, I repeat, whatever income they are earning, उसका Tax वो खुद ही गवर्नमेंट को भर रहे हैं, है ना। They'll, they'll go to particular consultant, जैसे मैं कंसल्टेंट हूँ, and they will give all the income details. Based on income details that particular consultant will prepare balance sheet and prepare, uh, business बनेगा तो बैलेंस शीट, नहीं तो Income Tax रिटर्न प्रिपेयर करेगा एंड Tax गवर्नमेंट को भर देगा। तो Income Tax is never given to me, क्योंकि वो आपका रेवेन्यू आपको ही गवर्नमेंट को देना है, इसलिए उसको बोलते हैं direct Tax. So direct Tax मतलब जो आपके जेब से जाता है, आपका दिल कट करके गवर्नमेंट को देना पड़ता है। दिल मतलब किसी की इच्छा नहीं होती देने की, बट देना पड़ता है, इसलिए उसको बोलते हैं direct Tax है indirect Tax. तो इस पॉइंट में आपने समझा क्या? अगर आपको ये समझ में आएगा तो I am very happy कि इस Tax का नाम डायरेक्ट और इनडायरेक्ट क्यों दिया है। So there are two types of taxes, जो इनकम पे है वो direct Tax है, जो आपको डायरेक्टली गवर्नमेंट को देना है, वहाँ पे विपुल सर बीच में नहीं रहेंगे। लेकिन जो indirect Tax है, जो आपने मेरा क्लास लगाया है, लाइव क्लास हो या ऑनलाइन lectures हो, उस अमाउंट में 18% जीएसटी इंक्लूड रहता है, तो मैं आपसे कलेक्ट करके गवर्नमेंट को देता हूँ, वो मैं आपसे कलेक्ट करके गवर्नमेंट देता हूँ, तो वो इनडायरेक्टली बर्डन आपके ऊपर आता है, इसलिए उसको बोलते हैं indirect Tax. ठीक है, तो ये था पहला पॉइंट। आई होप यहाँ तक आपको समझ में आ गया। ठीक है, नाउ चलो आगे बढ़ते हैं। तो ये था उसका मीनिंग, आप चाहे तो उसको लिख लेना इफ यू वांट, इसको लिख लो फटाफट। अ, direct Tax, indirect Tax क्या होता है और हाउ इट वर्क्स। ठीक है, फिर मैं आपके सामने एक इंटरेस्टिंग एनालिसिस लेके आने वाला हूँ, बहुत मज़ा आएगा आपको समझने के लिए। एंड थोड़ा पेशेंस रखना, मैं आपको बहुत डिटेल में पढ़ा रहा हूँ। तो मैंने आपको पहले कहा कि पहला चैप्टर कंप्लीट होने दो, करेक्ट ना, डोंट ट्राई टू इमेजिन कि what is going to come next, है ना। थोड़ा पेशेंस रखना, एक चैप्टर होने दो, आपको, अ, काफ़ी कॉन्फिडेंस आ जाएगा, मतलब एक सब्जेक्ट का आइडिया आ जाएगा। क्योंकि Tax सब्जेक्ट ऐसा है ना, इंसान आगे का सोचना स्टार्ट कर देता है, इसलिए खुद को बोलना है कंट्रोल। वो आपने मूवी देखा ना हाउसफुल, उदय शेट्टी, कंट्रोल, वैसे खुद का नाम लेना है। मैं बोलूँगा विपुल कंट्रोल, बट मैं खुद को कंट्रोल नहीं करूँगा, नहीं तो मैं आपको पूरा नहीं पढ़ा पाऊँगा। Yes, you can say to your doubts control. <coughs> चलो इतना लिख लो, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। ठीक है, चलो नाउ अभी आपके सामने एक इंटरेस्टिंग एनालिसिस लेके आ रहा हूँ। ये बहुत मज़ेदार एनालिसिस है, ध्यान से सुनना। आ, ये है आता, है ना, ये नाम है आता, वो गाना है ना आता माझी सटकली, हाँ उसमें से आता है। कौन सा मूवी था? सिंघम रिटर्न। आता ने गुड्स सेल किया टू माता, है ना, माता को गुड्स सेल किए। परचेस 80 पे हुआ है, सेल 100 पे हुआ है। ठीक है, अभी माता ने क्या किया, ये गुड्स आगे सेल किए, किसको? बाटा को। ठीक है, सो माता ने आगे गुड्स सेल की है फॉर 120 रुपीज़ और आई से 130 रुपीज़। ठीक है, तो अभी देखो अगर मैं, अ, पी एंड एल अकाउंट बनाता हूँ आता का, तो उसका परचेज दिखेगा 80 रुपीज़, सेल दिखेगा 100 रुपीज़, प्रॉफिट दिखेगा 20 रुपीज़। एकदम सिंपल, इसमें तो कोई अड़चन नहीं, सबको समझ में आ गया। ठीक है, ये इन द बुक्स ऑफ आता है, पी एंड एल अकाउंट ऑफ आता। ठीक है, अभी यहाँ पे एक मेरे को स्टूडेंट ने डाउट पूछा था और बहुत ही अच्छा डाउट था, इसलिए मैं बता रहा हूँ। उसने कहा कि सर जैसे आपने बोला ना, इस अमाउंट पे तो अपन Income Tax देंगे, इस अमाउंट पे अपन क्या देंगे, Income Tax देंगे। मैंने कहा बराबर है, 20 रुपये तेरा प्रॉफिट है, एज्यूम करो बाकी एक्सपेंस नहीं है, ऑब्वियसली बाकी एक्सपेंस भी माइनस होंगे, बट समझने के लिए अ, ये जो 100 रुपीज़ है और 80, इस पे जीएसटी आएगा। मैंने कहा वो भी सही है, है ना, परचेस करते समय जीएसटी आएगा, 100 के ऊपर जीएसटी आएगा, लेकिन डिफरेंस जीएसटी गवर्नमेंट को देना है, दो दो बार नहीं देना है। 80 रुपीज़ का जीएसटी वो सप्लायर देगा जिससे अपन ने गुड्स परचेस किए हैं, एंड जो आता है उसका वैल्यूएशन कितना है, 20 रुपीज़। कितना है, 20 रुपीज़, उसके ऊपर वो गवर्नमेंट को जीएसटी देगा। ठीक है, तो यहाँ पे एक स्टूडेंट का कहना है कि ये जो 20 रुपीज़ है ना, there is a double taxation.
ऐसा उसका कहना था। उसने कहा कि सर ये जो ट्वेंटी रुपीज़ है ना, इस पर Income Tax भी लग रहा है और इस पर जीएसटी भी लग रहा है, क्योंकि ये ट्वेंटी इसमें इंक्लूड है, मतलब ट्वेंटी रुपीज़ पे डबल Tax हो रहा है, ट्वेंटी रुपीज़ पे डबल Tax हो रहा है। उसने कहा कि वो हंड्रेड में भी इंक्लूड है, मतलब उस पर जीएसटी भी लग रहा है एंड जो प्रॉफिट है तो उसके ऊपर Income Tax भी लग रहा है। तो सर आप इसका आंसर कैसे दोगे? मैंने कहा बताता हूँ। तो ये एक स्टूडेंट ने बहुत ही अच्छा डाउट पूछा था। आपके ऐसा कोई स्टूडेंट था ब्रिलियंट जिसने मेरे को लेक्चर में डाउट पूछा था, ठीक है। तो मैं अब इसको क्लेरिफाई करता हूँ, ठीक है। पहले आपको अपने, आई होप आपने क्वेश्चन लिख लिया है, नहीं तो आप एक बार क्वेश्चन लिख लो। क्वेश्चन समझ में आ गया। पूरा फोकस मेरा आता पे है। एटी पे परचेज किया है, सौ पे सेल किया है, बीस पे Income Tax देगा, बट उसका कहना है कि बीस रुपये पे सर डबल Tax हो रहा है। बीस रुपये सौ में भी इंक्लूड है, यस ऑब्वियसली इंक्लूड है, जिस पे जीएसटी लग रहा है, एंड बीस रुपये में सेपरेटली भी Tax दे रहा हूँ, तो दोनों कैसे देने हैं? डबल Tax तो नहीं होता है? नहीं, डबल Tax कभी नहीं होता है। तो मैं एक्सप्लेन करता हूँ। देखो पहला डिफरेंस, ये हंड्रेड रुपीज़ का जो जीएसटी ना, ये बर्डन पास ऑन हो रहा है। इनडायरेक्ट Tax का मतलब क्या था? बर्डन अपन पास ऑन करते हैं। तो ये जो आता ने सेल किया है ये माता से रिकवर किया जाएगा। That is the point to be noted, पहला पॉइंट। तो ये हंड्रेड पे जो जीएसटी है वो आता विल कलेक्ट फ्रॉम माता, एम ए टी है, तो माता को जेब से देना है एंड बीस रुपया पे Tax आता को देना है। ये जनरल पॉइंट बताया है। तो स्टूडेंट ने कहा हाँ सर वो तो समझ में आ गया कि Income Tax आता को देना है एंड जीएसटी का बर्डन अपन indirect tax burden pass on करते हैं। तो आता किस पे और बर्डन पास ऑन करेगा? माता के ऊपर। तो हंड्रेड पे जीएसटी वो माता पे करेगा। बट उसका कहना था सर फिर भी डबल Tax तो हो रहा है ना, मैं पे करूँ या सामने वाला पे करूँ, अल्टीमेटली गवर्नमेंट को बीस रुपए पे दो बार Tax ले रही है, मेरे से Income Tax और सामने वाले से indirect Tax. मैंने कहा हाँ उसका भी लॉजिक बताता हूँ कि वो डबल Tax आपके लिए है बट दोनों Tax लगाने का पर्पस अलग है। ध्यान से सुनना, ये बीस रुपए पे Tax क्यों लगाया गया है? For equal distribution of income. Otherwise what will happen, rich will become more rich and जो गरीब है वो और गरीब बन जाएंगे। सो गवर्नमेंट नहीं चाहते कि जो लोग ज़्यादा पैसा कमा रहे हैं उनके हाथ में अगर पूरा पैसा चला गया ना, सो देन मुश्किल हो जाएगा इकोनॉमी में। इसलिए जैसे तुम ज़्यादा पैसा कमाते हो गवर्नमेंट तुमसे छीन के पैसा लेती है बाय वे ऑफ Tax. इसलिए वो आपको दिखने के लिए डबल Tax है बट गवर्नमेंट का ऑब्जेक्टिव अलग है। दिखने के लिए वो है डबल Tax, बट दो डबल Tax Income Tax तभी बोलती है जब एक चीज़ पे दो लोग Tax देते हैं, राइट। मतलब एक ही बंदे पे एक ही बंदा दो Tax दे रहा है, यहाँ पे एक बंदा दो Tax नहीं दे रहा है, दो अलग अलग बंदे Tax दे रहे हैं, तो पहले वो डबल taxation नहीं है। तो ये काफ़ी गलत अंडरस्टैंडिंग है काफ़ी स्टूडेंट्स में। तो डबल taxation का मतलब एक इनकम पे दो बार Tax हो रहा है। यहाँ पे दो अलग अलग चीज़ें हैं, जीएसटी सामने वाला भर रहा है, Income Tax में भर रहा हूँ, सो दो लोगों के ऊपर Tax हो रहा है। बट एनीवे मैंने उसका डाउट क्लियर कर दिया है कि Income Tax लगाने का पर्पज़ ही है कि गवर्नमेंट नहीं चाहती कि, uh, देयर विल, uh, गवर्नमेंट नहीं चाहती कि there should be concentration of wealth in the hands of few people in the economy, तो सब पैसा उनके पास ही चला जाएगा। इसलिए जैसे वो पैसा कमाते हैं उनको काट के गवर्नमेंट पैसा उनसे छीन लेती है। तो दिखने के लिए वो है बट वो एक्चुअल है नहीं। एंड indirect Tax का पर्पज़ क्या है? It's a source of revenue for the government. Direct Tax का भी पर्पज़ वही है, but this is the actual logic. मतलब Income Tax लाने का पर्पज़ एक्चुअली ये है कि people will not have, uh, too much money, otherwise there will be huge gap between rich and poor. Rich will become more richer and poor will become more poorer. ये ना होने के लिए एक्चुअल direct Tax लाया गया, ठीक है। तो एक मैंने आपको एक अलग एंगल से एक एनालिसिस बताया। कोई अगर आपको ऐसा डाउट पूछता है जब आप इंडस्ट्री में काम करोगे, so this is the way you can, uh, handle this doubt. तो क्या बताना है? फर्स्ट थिंग, indirect Tax का बर्डन तो दोस्तों शिफ्ट हो रहा है, direct Tax पे हम Tax दे रहे हैं बीस रुपये पे, देखा जाए तो इनडायरेक्टली डबल taxation हो रहा है, बट गवर्नमेंट का ऑब्जेक्टिव अलग है। बीस रुपये पे गवर्नमेंट Tax कलेक्ट क्यों कर रही है? ताकि कुछ लोगों के पास ज़्यादा पैसा होता तो उनको काट के पैसा लिया जाएगा, so that there will be equal distribution of income in the economy. That is the simple logic, ठीक है। इससे ज़्यादा आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है। This is more than enough from academic point of view, ठीक है। आप चाहे तो लिख के रखना है, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। एंड एक क्वेश्चन आप किसी को पूछ के देखना, जिन्होंने Tax डिटेल में नहीं पढ़ा है वो लोग हंड्रेड परसेंट कन्फ्यूज हो जाएंगे। तो अगर आपके कोई दोस्त है, रिश्तेदार है, जस्ट उनको ये पी एंड एल बना के भेज देना, उसको बोलना भाई मेरे को इसका तो लॉजिक बता, ये बीस रुपये पे डबल Tax हो रहा है तो जस्टिफाई कर कि ये डबल Tax नहीं है, है ना। देखना फिर मज़ा आ जाएगा आपको। उसको आने के चांसेस बहुत कम है, लेकिन आपको तो मैंने पढ़ा दिया है, so you explain him और हर what is the logic, ठीक है। तो अपन सब चीज़ ऐसे ही पढ़ेंगे। मैं आपको हर दिन लेक्चर में कुछ चैलेंजिंग चीज़ें दूंगा, and you need to ask to your, uh, friends, relative, रिश्तेदार जो अपने सिमिलर फील्ड में है, ताकि आपको समझ में आए कि मैं आपको कैसे पढ़ा रहा हूँ, कितना डिटेल में पढ़ा रहा हूँ, आपको आइडिया आ जाएगा, ठीक है। चलो अभी अपन थोड़ा डायग्राम पे आते हैं। देखो तो direct Tax जो है it is the tax levied on income, जिसको हम बोलते हैं Income Tax. Indirect Tax is a goods and service tax, और उसमें कस्टम ड्यूटी भी आता है। तो indirect Tax में जीएसटी एंड कस्टम ड्यूटी। जीएसटी को तीन पार्ट में अपन ने डिवाइड किया है, एक इंट्रास्टेट होता है, दो इंटरस्टेट। इंट्रास्टेट का मतलब विद इन स्टेट, मतलब जो लोग महाराष्ट्र में हैं जिन्होंने मेरे क्लासेस लिए वो इंट्रा स्टेट ट्रांजैक्शन होगा एंड आपसे जो फीस लिया गया है उसमें ये 18% Tax कलेक्ट होगा। अभी तो 18% है, बाद में चेंज भी हो सकता है क्योंकि जीएसटी में बहुत फास्ट चेंज होता है। जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ अभी 18% है, करेक्ट ना, सो बाद में वो कम ज़्यादा भी हो सकता है। तो C G S T and S G S T दो लगते हैं, दोनों इक्वल रहेंगे। तो C G S T 9%, S G S T 9% ऐसा होगा। अगर इंटरस्टेट सप्लाई है, मतलब कोई मेरा स्टूडेंट है जो यूपी में है जिसने मेरे lectures लिए, तो उसको ओवरऑल Tax लगेगा 18%। सो सी प्लस एस, CGST का 9%, एसजीएसटी का 9%, दोनों मिला के 8 टक्का। एंड वही अगर इंट्रास्टेट यूनियन टेरिटरी में हो रहा है तो खाली यूजीएसटी आता है, तो ये सेम ही है। तो इंट्रा में दो होते हैं, within state and within union territory. Within state है तो एसजीएसटी आएगा and within particular union territory तो यूजीएसटी आएगा। तो इन ये ऐसे दो सप्लाई जीएसटी में है, इंट्रा स्टेट एंड इंटरस्टेट, ठीक है। और यहाँ पे भी रेट नाइन नाइन परसेंट लगेगा। ये मैंने क्लास का रेट लिखा है, जीएसटी में अलग-अलग रेट्स है जिसका डिस्कशन मैं इनडायरेक्ट Tax में करूंगा। अभी आपको इनडायरेक्ट Tax में एंट्री नहीं करना है, खड्डे में गिर जाओगे क्योंकि अपन ने कुछ पढ़ा नहीं है। तो जब मैं पढ़ाऊंगा इनडायरेक्ट Tax का उस समय अपन देखेंगे, अभी आपको ध्यान नहीं देना है, अभी आपका फोकस direct Tax पे रखो, ठीक है। वो भी अपने को पढ़ना ही है कभी ना कभी, तो जब पढ़ाऊंगा तो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। So these are the types of taxes, ठीक है। तो आपका जो क्लास का फीस है, ऑनलाइन लेक्चर का फीस है, उसमें 18% जीएसटी भी इंक्लूड होता है, ठीक है ना। चलो अच्छा, एंड कस्टम ड्यूटी भी है। कस्टम ड्यूटी तो, अ, बिफोर जीएसटी भी था और आफ्टर जीएसटी भी है। अ, कस्टम ड्यूटी जीएसटी में सबसे नहीं हुआ है, वो पहले भी अकेला तनहा था, आज भी अकेला है और बेचारा तनहा है, ठीक है। चलो, meaning of direct tax. Direct tax is a payment made by assessee directly to government. Directly government को आप पे करते हो। एग्जाम्पल दिया, income tax is a tax on income earned. Indirect tax is a tax on goods and services. Here burden falls indirectly on the consumer, hence it is called as a indirect tax. मैंने आपको क्लास का एग्जांपल दिया, मैं आपसे जो फीस ले रहा हूँ उसमें से जीएसटी मैं गवर्नमेंट को दे रहा हूँ, तो बर्डन इनडायरेक्टली आपके ऊपर आ रहा है, इसलिए उसको indirect Tax बोलते हैं। अच्छा, आप भरेंगे तो क्या होगा, मैंने वो भी बता दिया। हर एक बंदे को जीएसटी नंबर लेना पड़ेगा, कंप्लायंस बहुत ज़्यादा हो जाएगा, जो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, बस उतना ध्यान में रखना। नाउ आते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दे पे, distinguish between direct tax and indirect tax. अभी बहुत आसान है, अ, अपन पहले ओरली कुछ पॉइंट डिस्कस करेंगे एंड फिर मैं आगे आपको एक एक चीज़ बताऊंगा, ठीक है। चलो, अ, अभी क्या क्या अपने को ध्यान है। पहला मीनिंग अपन ने पढ़ लिया है, what is direct tax, tax on income. What is indirect tax, tax on goods and services.
दूसरा बर्डन, Income Tax का बर्डन अपने पे डायरेक्ट आता है, करेक्ट ना। Indirect Tax का बर्डन इनडायरेक्टली एंड यूजर पे आता है, करेक्ट ना। तो who bears the burden? The final consumer, ठीक है ना। तीसरा डिफरेंस अभी आप मेरे को बताएंगे, तीसरा डिफरेंस आप सबके लिए क्वेश्चन है, जितने लाइव में बैठे हैं, जितने वर्चुअल में हैं, आप में से कितने लोग Direct Tax पे कर रहे हैं? हाथ ऊपर करना। या आपके फैमिली में कितने लोग, मतलब आप are you paying Direct Tax? No. हाँ, आप में से अगर कोई जॉब कर रहा है, जो लाइव में बैठे हैं, जो वर्चुअल में बैठे हैं, तो yes, then there is a possibility कि आप Direct Tax पे कर रहे हो, करेक्ट है ना। अच्छा, दूसरा क्वेश्चन है, are you paying indirect Tax? हाँ सर, Indirect Tax तो हम पे कर रहे हैं। रोज हम स्नैक्स खरीदते हैं, बालाजी वेफर्स, तानाजी वेफर्स खरीदते हैं, उसमें जीएसटी है। पेप्सी खरीदते हैं, उसमें जीएसटी है। मैकडी का बर्गर खाते हैं सर, उसमें जीएसटी है। शॉपिंग मॉल में जाते हैं, उसमें जीएसटी है। खाना खाते हैं, उस पर जीएसटी है, करेक्ट ना। स्टेशनरी खरीदते हैं, उस पर जीएसटी है सर। क्लास की फीस भरा, उस पर जीएसटी है। कार परचेज की, उस पर जीएसटी है। मोबाइल बिल पे जीएसटी है। कंप्यूटर लैपटॉप परचेज किया, उस पर जीएसटी है। कपड़ों पे जीएसटी है, ज्वेलरी पे जीएसटी है, जूतों पे भी जीएसटी है। बचा क्या? कुछ भी नहीं, करेक्ट ना। तो इसका मतलब यह है कि Indirect Tax इंडिया में हर एक बंदा देता है, लेकिन Direct Tax पे करने वाले लोग बहुत कम है, क्योंकि जो इनकम अर्न करता है वही Tax देता है। सो आपके फैमिली में if I am not wrong, might be your father working और father and mother both are working, तो वो दोनों Income Tax देते रहेंगे। जब आप कब काम करना स्टार्ट करोगे तो आप भी दोगे, लेकिन Indirect Tax तो हर एक बंदा दे रहा है। I hope this is clear. Indirect Tax आपके फैमिली में हर एक बंदा दे रहा है, ठीक है। ये प-, ये तीसरा पॉइंट हो गया, ठीक है। चौथा पॉइंट, अभी मैं आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग एग्जांपल दे रहा हूँ। अ, मेरा फेवरेट बिस्किट, बिस्किट है ग्लूकोज, पार्ले जी एंड मारी, ये मेरे फेवरेट बिस्किट है। मैं एवरीडे जब चाय पीता हूँ घर पे, I eat daily 2 biscuits compulsory, कुछ भी हो जाए। मैं बाहर गया तो यहाँ से पार्सल लेके जाता तो मेरे को इतना पसंद है, क्योंकि वहाँ पे नहीं मिला तो मेरे वांदे हो जाएंगे, तो I am addicted to biscuits, but 2 ही खाता हूँ, ठीक है, डजन भर नहीं खाता हूँ। नाउ, अ, एक दिन क्या हो गया, मैं पार्ले जी बिस्किट लेने गया शॉप में, है ना, वहाँ है ना फैमिली पैक 5 रुपये का, है ना, मजाक कर रहा हूँ, 5 रुपये का पैक आता है। और मेरे बाजू में खड़े थे मिस्टर मुकेश भाई अंबानी, ठीक है। तो मैंने भी 5 रुपये दिया और उन्होंने भी 5 रुपये दिया, एंड दोनों को एक एक ग्लूकोज बिस्किट पसंद आ गया, एक एक मिल गया, ठीक है ना। उनको भी पसंद है, मेरे को भी पसंद है ग्लूकोज बिस्किट। जो इंडिया में इंटेलिजेंट लोग हैं ना, उनको ग्लूकोज बिस्किट पसंद है बहुत, तो हम दोनों तो है ही, आपका पता नहीं, ठीक है।
सो, अ, हम दोनों ने बिस्किट खरीद लिया पाँच रुपए का। महीने मैं घर पे जा रहा था, मैंने सोचा ये तो गलत हो रहा है मेरे साथ, मैंने भी पाँच रुपए दिए, श्री मुकेश भाई ने भी पाँच रुपए दिए, और दोनों के ऊपर सेम जीएसटी। एक्चुअली कितना बड़ा आदमी, richest man in India and world में भी टॉप टेन में ही, तो दोनों पे बर्डन सेम। मैं गया शॉप के पास, उसको बोला भाई ये ऐसा कैसा है? उसने कहा सर मैं क्या कर सकता हूँ, गवर्नमेंट ने वैसा बोला है कि सबके लिए एक प्राइस, फिर खरीदार अमीर हो या गरीब हो, खरीदने वाला कोई भी हो, पाँच रुपए कुछ भी हो जाए। तो मैंने बोला ये तो गलत है। उसने कहा सर गलत है, बस ये एक प्रॉब्लम है इनडायरेक्ट Tax में, इसको बोलते हैं रिग्रेसिव इन नेचर। मतलब आपका इनकम कितना है फर्क नहीं पड़ता है, बर्डन सब पे इक्वल, इक्वल मतलब जो भी रेट है वो आता है। तो खरीदार अमीर हो या गरीब हो, है ना, रिच हो या पुअर हो, श्रीमंत हो या गरीब हो, इनडायरेक्ट Tax का बर्डन सबके ऊपर सेम आता है। जैसे आप सबने मेरे क्लासेस लिए, अभी हर एक का फैमिली बैकग्राउंड अच्छा, कितना अच्छा है मेरे को नहीं पता, किसी का अच्छा है, अच्छा तो सबका है, किसी का बहुत अच्छा है, किसी का बहुत अच्छा है, किसी का और एक्सट्रीम अच्छा है, लेकिन बर्डन सबके ऊपर एक जैसा है, सबके ऊपर बर्डन एक जैसा आया है। Are you getting my point? ये है, तो ये प्रॉब्लम है as far as GST is concern, ठीक है। अभी ऐसे और एक एग्जांपल देता हूँ। और एक बार मैं इमेजरी एग्जांपल दे रहा हूँ, मैं Income Tax रिटर्न भरने गया था Income Tax के ऑफिस में, इमेजरी एग्जांपल, अभी तक सब ऑनलाइन होता है। और मेरे बाजू में मुकेश भाई भी खड़े थे, श्री मुकेश भाई, मजाक में एग्जाम्पल है। और मैंने उनका Income Tax रिटर्न देखा, मेरा Income Tax लाखों में, उनका Income Tax थाउजेंड करोड़ में। मैं बोला अरे बहुत ज़्यादा Income Tax दे रहे। तभी मेरे को समझ में आ गया कि Income Tax बहुत होशियार है। उसने क्या बोला है कि जैसे आपका इनकम बढ़ेगा वैसे ही आपका Tax बढ़ेगा, करेक्ट ना। इनडायरेक्ट Tax में वैसा नहीं होता है। तो ये और एक डिफरेंस है जिसको बोलते हैं progressive in nature. So income tax is a progressive in nature. As your income goes up, your tax liability will simultaneously go up, but that won't happen in indirect tax. आपका इनकम बढ़े या ना बढ़े, Tax का जो लेवी वो एज इट इज सेम रहेगा। So that is the next difference. Fourth difference था रिग्रेसिव एंड प्रोग्रेसिव। एंड पांचवा डिफरेंस है एग्जाम्पल। तो direct Tax का एग्जाम्पल Income Tax है, indirect Tax का एग्जाम्पल है जीएसटी या कस्टम। तो ये पांच पॉइंट मैंने आपको यहाँ पे दिए, अपन एक बार फटाफट पढ़ लेते हैं, ठीक है। चलो देखो, incidence and impact. A tax is said to be direct when impact and incidence are on one and same person, है ना, इसका बर्डन खाली आपके ऊपर रहेगा। If the impact of tax is on one person and incidence on another, हाँ करेक्ट ना, मतलब मैं बर्डन पास ऑन कर रहा हूँ, मेरे पे Tax आ गया कार खरीदते समय, डीलर मैंने बिल आपको बना के दिया, मैंने आपसे जेब से जेब फाड़ के कलेक्ट किया आपका, तो बर्डन मैं पास कर रहा हूँ इनडायरेक्ट Tax. देखो ये बर्डन यहाँ पे cannot be shifted, here burden can be shifted. Validity, Direct tax are lesser burden than indirect tax as people, direct tax are based on income earning ability of people. मतलब लिखो प्रोग्रेसिव। प्रोग्रेसिव का मतलब क्या है, लिखो बाजू में, as income increases tax increases, and यहाँ पे रिग्रेसिव है। What is regressive? आपका इनकम बढ़े या ना बढ़े उतना टैक्स देना है। देखो इररिस्पेक्टिव ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन, क्योंकि एमआरपी सबके लिए सेम रहता है। तो हमने जो बिस्किट खरीदा दोनों ने पाँच रुपये प्राइस था और उसमें जीएसटी भी सेम ही था, क्या करें। हाँ, अभी एडमिनिस्ट्रेशन वायबिलिटी, अभी, अ, indirect tax कलेक्ट करना काफ़ी आसान है क्योंकि सामने वाले को पता ही नहीं चलता कि उसको indirect tax देना है। मतलब जो मार्केट में आप जाते हैं, है ना, अ, फॉर एग्जांपल जैसे अभी मैं आपको टैक्स पढ़ा रहा हूँ, मेरे को पता है कि आपको मेरा टैक्स पढ़ाना बहुत पसंद आने वाला है, I am hundred percent sure, hundred percent, there is not a slight one percent doubt, इतना दिल से मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ, तो आप वो चिंता ही मत करना। मेरे सब्जेक्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटी, इसके बाद आप निश्चिंत रहो, बस मेरे साथ रहना है एंड तक, बाकी सब मैं देख लूँगा, है ना, एकदम आराम से रहना है। तो, अ, मैंने आपको सब्जेक्ट पूरा पढ़ा दिया, सब्जेक्ट पढ़ा के पूरा कंप्लीट हो गया, आप खुश हो गए एंड आप सबने खुश होकर मेरे को एक बी एम डब्ल्यू कार गिफ्ट की। तो आप जाएंगे शॉप डीलर के पास, आप बोलेंगे एक बी एम डब्ल्यू कार दो, विपुल सर को गिफ्ट करना है। आप बोलेंगे कितना प्राइस, उसने कहा साठ लाख। आप ऐसे चेक निकाल के उसको साठ लाख ऐसा फेंक दोगे उसके मुंह पे एंड वो आपको गाड़ी देगा, फिर आप मेरे को पुणे में ला के दोगे, मेरे को पता है। तो ये जब आपने साठ लाख पे ही किया ना, इसमें ऑलरेडी टैक्स था, but you never asked him, because अपना फोकस फाइनल प्राइस पे रहता है। No one ask breakup, breakup मतलब प्राइस का ब्रेकअप, मैं दूसरे ब्रेकअप की बात नहीं कर रहा हूँ, है ना। हाँ, वो इंटेंजिबल है, ठीक है ना, उसके ऊपर जीएसटी नहीं है, उसके ऊपर मार है, एंड कौन देता है आपको पता है, एंड कौन खाने वाला है वो भी आपको पता है। हाँ, सो ऐसा है, करेक्ट ना। तो indirect tax मैनेज करना काफ़ी आसान है क्योंकि सामने लोगों को पता नहीं चला कि उसको हम थप्पड़ कब मार रहे हैं। इसलिए कि मिस्टर इंडिया आके थप्पड़ मार के गया तो उसको समझता नहीं, फील होता है, बट वो किसी को पकड़ नहीं पाता। बट direct tax में क्या मेरी जेब से आता है ना उसका, तो मेरे को बर्डन, तो ये गवर्नमेंट को कलेक्ट करना थोड़ा डिफिकल्ट है, लोग इसमें देते नहीं, इसलिए यहाँ पे इवेजन होता है, यहाँ पे इवेजन नहीं होता है। सो indirect tax में कलेक्शन करना काफ़ी आसान है, है ना, इवेजन के चांसेस कम होते हैं। बट direct tax मेरी जेब से जाता है, जैसे पर्स से निकाल के देना पड़ता है, तो मेरे को फील होता है यार मेरे पर्स से जा रहा है। Indirect tax में जाता है बट वो समझ में नहीं आता है, ये एंड में बर्डन आता है, तो ये एक फ़र्क है। तो direct tax collection is very difficult because, uh, लोगों के देने की इच्छा नहीं है, indirect tax उनको पता नहीं चलता, वो दे देते हैं।
पेनल्टी यहाँ पे एसएससी के ऊपर, एसएससी मतलब जो बंदा Tax देता है वो, एंड यहाँ पे पेनल्टी सप्लायर के ऊपर होता है। मतलब अगर मैंने किसी से गुड्स लिया तो उस बंदे ने जीएसटी नहीं लगाया एंड गवर्नमेंट उसको पकड़ा तो पेनल्टी उसको है, लेकिन Income Tax पे पेनल्टी अगर मैंने गड़बड़ किया तो मेरे ऊपर पेनल्टी है। So these are the five differences, points of differences. अभी तक अपन ने जो पढ़ा इसमें से ये खाली एग्जाम के लिए पढ़ना है। देखो आईएमपी, तो मैं जहाँ जहाँ पे आईएमपी लिखूंगा ना वो आपको स्किप नहीं करना है, इसके पहले का मत पढ़ो। सी मैं सिलेबस तो पूरा पढ़ाने वाला हूँ, बट मैं आपको बताऊंगा कि आप किस पे फोकस करो किस पे फोकस मत करो। जो इजी चीज़ें हैं जो अपन लॉजिकली लर्न कर सकते हैं उसको बार बार पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। चलो then यहाँ पे merits and demerits of taxes दिया है, है ना। तो मेरिट्स में इक्विटी, इक्विटी का मतलब है अगर आपका इनकम सेम है तो Tax का बर्डन भी आपके ऊपर सेम रहेगा। मतलब किसी बंदे का इनकम दस लाख है एंड आपका भी इनकम दस लाख है तो विथ सेम इनकम आपका Tax लायबिलिटी सेम रहेगा, बट दोनों सेम कैटेगरी के लोग होने चाहिए। मैं दोनों इंडिविजुअल की बात कर रहा हूँ, ठीक है। इलास्टिसिटी का मतलब क्या है कि गवर्नमेंट के हाथ में वो उसको रेट्स कम ज़्यादा कर सकते हैं एंड जैसे आपका इनकम बढ़ता है वैसे Tax रेट्स बढ़ते हैं। प्रोग्रेसिव का मतलब वो भी है कि जैसे आपका इनकम बढ़ेगा you will pay more tax, income कम होगा तो you will pay less tax. But GST में वैसा नहीं है, फ्लैट Tax रेट। सर्टेनिटी है, सर्टेनिटी मतलब गवर्नमेंट को आपको वो क्लैरिटी है कि कितना Tax देना है, रेट्स आपको पहले से ही पता है तो वो सर्टेनिटी है। रिड्यूस इनइक्वलिटी कैसे, जिसका इनकम कम है वो कम Tax देगा, जिसका इनकम ढाई लाख के नीचे, यही चीज़ ध्यान में रखना, ढाई लाख तक Income Tax नहीं है। कब तक नहीं है? ढाई लाख तक Tax नहीं है। And for senior citizen up to three lakh and super senior citizen तो फाइव लाख। मैं आपको आगे बताऊंगा ये कैसे डिफाइन होता है। तो अप टू ढाई lakh there is no tax, which is very good in income tax. तो किसी बेचारे का इनकम ढाई लाख से कम है, नो Tax, लेकिन जीएसटी में ऐसा कुछ भी नहीं होगा। Good instrument in case of inflation, अगर इन्फ्लेशन बढ़ता है सोसाइटी में, इन्फ्लेशन मतलब इंक्रीज इन प्राइजेस, तो गवर्नमेंट थोड़ा Tax का बर्डन कम कर सकती है ताकि इन्फ्लेशन क्या होगा, कम होगा। एंड सिंपल है, इजी टू अंडरस्टैंड है, इतना कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, मतलब लोगों को समझ में आता है। मतलब गवर्नमेंट ने सिस्टम इतना आसान बनाया है कि आप आराम से कैलकुलेट कर सकते हैं कि मेरे को कितना Tax देना है। डिमेरिट्स क्या है? इवेजन। इवेजन क्यों होता है? क्योंकि किसी को देने की इच्छा नहीं है बट देना पड़ता है, तो लोग क्या करते हैं, टालते हैं, उसको अवॉइड करते हैं। अनइकोनॉमिकल मतलब वही है कि ये कलेक्शन कॉस्ट बहुत ज़्यादा है उसका, क्योंकि गवर्नमेंट को पीछे पड़ना पड़ता है, Income Tax डिपार्टमेंट को रेट डालना पड़ता है, लोगों को पकड़ना पड़ता है, भाई तू Tax दे Tax दे, तो कॉस्ट बढ़ जाता है। एंड कॉस्ट बढ़ता है तो जो अपना जो पर्पस था कि use that money for the welfare of the society, फिर वहाँ पे पैसा का बर्डन कम हो जाता है। कलेक्शन कॉस्ट अगर ज़्यादा रहेगा तो जो अमाउंट रहेगा which is available for government to spend for various facilities, वो ऑटोमेटिक कम हो जाएगा।
अनपॉपुलर है क्योंकि किसी को देने की इच्छा नहीं है। Little incentive to work and save, हाँ मतलब ये डिस्करेज करता है सेविंग को। Not suitable for poor country and arbitrary, मतलब इसमें, अ, बहुत सारे अलग-अलग Tax रेट्स है, उसमें इंटरप्रिटेशन बेस्ड लोग Tax इवेजन कर सकते हैं, तो उसको बोलते हैं आर्बिट्री। तो ये मेरिट्स डिमेरिट्स भी मैंने आपको जस्ट टाइम पास के लिए पढ़ा है, जस्ट आपको एक नॉलेज होना चाहिए इसलिए मैंने आपको बता दिया है। सिमिलरली यहाँ पे, अ, Direct Tax और indirect Tax के मेरिट्स डिमेरिट्स है। हाई रेवेन्यू प्रोडक्शन बिकॉज हर एक गुड्स एंड सर्विस पे जीएसटी है तो रेवेन्यू ज़्यादा रहेगा। नो इवेजन क्योंकि सामने वाले को पता ही नहीं चल रहा है कि उससे कब Tax लिया जा रहा है। अभी आपने जब मेरे लेक्चर लिए, आपको प्राइस बोला गया, आपने पे किया, काफ़ी लोगों को पता भी नहीं था कि इसमें 18% जीएसटी भी इंक्लूड होता है, करेक्ट ना। कन्वीनियंट है, है ना, पे मतलब कलेक्शन के लिए तकलीफ नहीं है, सामने वाला दे ही देता है। इकोनॉमी के लिए फ़ायदे का है। वाइड कवरेज, इलास्टिसिटी है, मतलब फ्लेक्सिबल है, गवर्नमेंट उसके रेट्स कम ज़्यादा कर सकती है। डिमेरिट्स रिग्रेसिव जो मैंने बता दिया। Income Tax इज प्रोग्रेसिव, जैसे इनकम बढ़ेगा वैसे Tax बढ़ेगा। यहाँ पे मिस्टर मुकेश भाई और मेरा एग्जाम्पल, इनकम कुछ भी हो सेम अमाउंट पेबल। अच्छा वहाँ पे 2.5 लाख का एग्जम्पशन है Income Tax में, यहाँ पे 1 रुपये का एग्जम्पशन नहीं है। मतलब जिस बेचारे का इनकम 2.5 लाख से कम है उसको Income Tax में तो 1 रुपया Tax नहीं देना है, बट indirect Tax में तो Tax देना ही पड़ेगा। अनसर्टेनिटी इन कलेक्शन, यस, क्योंकि अनसर्टेनिटी मतलब हम इमेजिन नहीं कर सकते कि कितने लोग गुड्स कंज्यूम कर रहे हैं, तो ये इमेजिन करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। डिस्करेज सेविंग क्योंकि प्राइस बढ़ता है। इंक्रीज इन इन्फ्लेशन क्योंकि जीएसटी ऐड होने से प्रोडक्ट महंगे होते हैं एंड प्रोडक्ट महंगे हो गए तो इन्फ्लेशन बढ़ता है, ठीक है। तो ये थे merits and demerits of taxation, ठीक है। चलो अभी हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं। अभी मैं आता हूँ आपको पीपीटी की तरफ, ठीक है। तो अभी तक अपन ने क्या देखा बता दो। यहाँ तक जो मैंने आपको आधे घंटे या 45 मिनट जो भी पढ़ा है उस पर अपन ने इतना ही पढ़ा कि Tax का मतलब क्या होता है, वो कलेक्ट क्यों किया जाता है, उसके दो types direct tax and indirect tax, उनके मीनिंग और उनके डिफरेंसेस, उससे आपको एक ओवरव्यू आएगा। अभी आगे बढ़ते हैं, यहाँ से और मैं टेक्निकल लेवल पे जा रहा हूँ, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन ना, पहला क्वेश्चन है कि कॉन्स्टिट्यूशन क्यों जानना है। अभी देखो आपको लॉ में भी कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर बहुत सारा सिलेबस है, आई थिंक फुल चैप्टर है इफ आई एम नॉट रॉन्ग, तो मैं कॉन्स्टिट्यूशन डिटेल में नहीं पढ़ाऊंगा। यस, मेरे सब्जेक्ट के लिए जितना रिक्वायर्ड उतना मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ, बाकी आपका डिटेल चैप्टर कॉन्स्टिट्यूशन का लॉ में आई होप कवर हो जाएगा, ठीक है। अभी कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ना क्यों है, जरा सोचो आप लोग कि कॉन्स्टिट्यूशन सर बीच में कहाँ से आ गया, कॉन्स्टिट्यूशन का रोल क्या है, ध्यान से सुनो। कोई भी लॉ जब बनता है तो लॉ कब बनेगा? जब कॉन्स्टिट्यूशन अलाउ करेगा तब। इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर उन्होंने लिखा था, 1950 में लिखा था, एंड उसमें क्लियर कट लिखा गया था कि कौन से कौन से टैक्सेस गवर्नमेंट कलेक्ट कर सकती है। तो अगर कोई पर्टिकुलर टैक्स है एंड उसका नाम अगर उसमें नहीं लिखा है तो गवर्नमेंट भी कलेक्ट नहीं कर सकती। सो कॉन्स्टिट्यूशन इज अ माई बाप of every law in India. Constitution is a माई बाप of every law in India. Every law originates from constitution. Every law originates from constitution, correct ना? तो अपने सब्जेक्ट में, अ, कॉन्स्टिट्यूशन का रिलेवेंस कितना है, क्या है, ये मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ। चलो, अ, अभी आपको नोटबुक पे ना ये डायग्राम बनाने हैं। तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, इसमें तीन आर्टिकल होते हैं, आर्टिकल 265, आर्टिकल 245 एंड आर्टिकल 246, ठीक है। मैं पहला पढ़ने वाला हूँ आर्टिकल 245। अभी कॉन्स्टिट्यूशन एंड पार्लियामेंट के ऊपर डिस्कशन करेंगे। कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा गया है कि 1 2 3 4 पे टैक्स कलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अ, आपको एक पहले भारी एग्जाम्पल देता हूँ। अ, जब ये जीएसटी आया था ना 1 जुलाई 2017 को, कॉन्स्टिट्यूशन तो 1950 में बना है, उस समय जीएसटी नहीं था, उस समय उसमें एक्साइज लिखा था, सर्विस टैक्स लिखा था, वैट लिखा था, सीएसटी लिखा था, एक्स वाई जेड, उन सबको हटा के, अच्छा, सर्विस टैक्स तो 1994 में है, ठीक है, तो पुराने टैक्सेस को हटा के जीएसटी लाना था, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा नहीं था। तो पहले कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड किया गया, उसमें जीएसटी वर्ड ऐड किया गया एंड फिर जीएसटी का लॉ लाया गया। ये उसका महत्व है। ये कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड कैसे किया गया फॉर जीएसटी, ये मैं जीएसटी में पढ़ाऊंगा, ये डायरेक्ट टैक्स में से कोई संबंध नहीं है। डायरेक्ट टैक्स पहले भी था और आज भी है, करेक्ट ना। तो ये कॉन्स्टिट्यूशन का मैं आपको महत्व बता रहा हूँ कि जब तक कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखा जाएगा वो टैक्स, वो लॉ नहीं बन सकता। तो constitution gives power to parliament to make law. तो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है कि भाई तुम लगाओ, लोगों के ऊपर Income Tax लगाओ, ठीक है, ये लिखा है, बट लगाने का अधिकार पार्लियामेंट को दिया है। किसको दिया है? पार्लियामेंट। अभी पार्लियामेंट क्या होता है मैं थोड़ी देर के बाद एक्सप्लेन करता हूँ, है ना, पहले मेरे को खत्म करने दो। तो आर्टिकल 245 वेरी इंपॉर्टेंट, एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं एक मार्क के लिए, क्या आर्टिकल 245 क्या करता है। तो क्या लिखना है आपको? Constitution gives power to parliament to make law, that is the rule of article 245। अभी, अ, India is a federal state, मतलब वहाँ पे, यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट भी और स्टेट गवर्नमेंट भी है। इतना तो आपको पता रहेगा, कुछ टैक्सेस सेंट्रल को मिलते हैं, कुछ टैक्सेस स्टेट को मिलते हैं। नहीं पता है तो भी मैं आगे जाके आपको बताऊंगा, अगले स्लाइड में अपन उस पर भी आएंगे कि with respect to our subject कौन सा टैक्स किसको मिलता है, ठीक है। तो ये Tax कलेक्ट करने के बाद है ना, पार्लियामेंट में उसके ऊपर लॉ बनेगा, फिर Tax कलेक्शन स्टार्ट होगा। रेवेन्यू किसको मिलेगा? सेंट्रल गवर्नमेंट को मिलेगा, स्टेट गवर्नमेंट को मिलेगा, या दोनों को मिलेगा? ये आर्टिकल 246 बताता है। देखो लिखा है allocation of revenue between central government and state government. बस अभी इतना ही समझना है। वो एलोकेशन कैसे होगा ये अगले दो पीपीटी में मैं आपको सब बताऊंगा। मैंने आपको पहले ही कहा है थोड़ा दोस्तों पेशेंस रखना है ना, बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, मैं आपको बहुत बड़ा लॉ पढ़ाने जा रहा हूँ। तो पहले 3-4 दिन तो मैं बेसिक्स ऑफ लॉ ही पढ़ाता हूँ, पहले 3-4 लेक्चर। उसके बाद आप रेडी रहोगे मेरे हिसाब से to learn this subject called as income tax. तो मैंने बोलने के लिए सिलेबस तो स्टार्ट किया है, बट एक्चुअल जो आपको मैं सिलेबस में लेके आने वाला हूँ इट विल टेक टाइम, क्योंकि पहले मैं एक अच्छा फाउंडेशन क्रिएट करूँगा ताकि आपको लॉ का एक बेस आ जाएगा, एंड फिर मैं आपको उठाऊंगा एंड फिर अपन थोड़ा और अच्छे से डिटेल में जाएंगे, मतलब एक्चुअल वर्किंग वगैरह आपको फिर वहाँ से थोड़ा मज़ा आएगा। तो पहले 3-4 लेक्चर दोस्तों थ्योरी होंगे, बट आपके बहुत फ़ायदे के हैं, ठीक है। सो यह था आर्टिकल 246। नाउ आर्टिकल 265 क्या बोलता है? No tax shall be levied collected except by authority of law, except by authority of law. इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब यह है कि गवर्नमेंट ने, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन ने ये भी बोला है कि कॉन्स्टिट्यूशन बोला है कि आप Tax कलेक्ट करो, लोगों से Income Tax कलेक्ट करो, बट उसके लिए पहले जब तक लॉ नहीं बनेगा तब तक ना सेंट्रल गवर्नमेंट ना स्टेट गवर्नमेंट कोई भी Tax कलेक्ट कर नहीं पाएगा। तो आर्टिकल 245 ने तुमको एम्पावर किया है कि भाई तुम लॉ बना के Tax कलेक्ट करो, बट पहले लॉ बनाओ, क्योंकि लॉ बन गया तो फिर कायदे से कितना कलेक्ट करना है कितना कलेक्ट नहीं करना है ये सब क्लैरिटी रहेगा। तो आर्टिकल 265 इज वेरी इंपॉर्टेंट। ये अधिकार देते हैं सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट को, है ना, जो Tax जिसका है, कुछ टैक्सेस स्टेट को जाते हैं, कुछ टैक्सेस सेंट्रल को जाते हैं, ठीक है ना। अब हम पढ़ेंगे आगे वो कि तुम पहले लॉ बनाओ एंड जब तक तुम लॉ नहीं बनाओगे तब तक तुम Tax कलेक्ट नहीं कर सकते, ठीक है ना। लॉ बनाना ज़रूरी है, उसके बाद ही तुम Tax कलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। सो आप इसको लिख लो, मैं एक मिनट रुकता हूँ एंड फिर अपन आगे बढ़ते हैं। चलो फटाफट लिख लो, लिख लो, इंपॉर्टेंट डायग्राम है, एंड कीप फुल पेज, क्योंकि इसके कनेक्टेड डायग्राम में नीचे बनाने वाला हूँ। सो अगर आप पूरा पेज लेंगे तो मेरे को थोड़ा अच्छा लगेगा, है ना। टेक फुल पेज और इसको हाफ पेज में एडजस्ट कर देना, तो मेरे को कनेक्टेड डायग्राम बनाना है इसलिए।
चलो हो गया, आगे बढ़ते हैं। अच्छा अभी देखो, अ, अपन ने पढ़ा था ना आर्टिकल 246। आर्टिकल 246 क्या करता है? अ, allocation of revenue between central government and state government, ठीक है ना। देखो अभी constitutional provision gives power central government to make law, schedule 7 of the constitution. तो आर्टिकल जो 246 है, है ना, वो एलोकेशन 3 पार्ट में किया है, वो एलोकेशन शेड्यूल 7 में दिया है। सर कैसे हुआ एलोकेशन? पहला है लिस्ट 1 यूनियन लिस्ट, दूसरा है लिस्ट 2, तीसरा है लिस्ट 3 कॉन्करेंट लिस्ट। अब इसका मतलब क्या है, अ, जो भी Tax कलेक्ट होगा, करेक्ट ना, वो इस लिस्ट 1 2 3 के हिसाब से डिवाइड होगा, एकदम सिंपल। सर लिस्ट 1 क्या है? लिस्ट 1 में जो भी ड्यूटीज एंड टैक्सेस लिखे गए हैं, जो आर्टिकल ने वो एलोकेशन किया है ना, वो रेवेन्यू सेंट्रल गवर्नमेंट को मिलेगा। तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन आपको एग्जाम में आएगा कि लिस्ट 1 में जो भी टैक्सेस है किसको मिलते हैं, क्या लिखोगे बताओ? आप लिखोगे सेंट्रल गवर्नमेंट को मिलेगा, करेक्ट। लिस्ट 2 में जो टैक्सेस है वो किसको मिलेंगे? स्टेट गवर्नमेंट को मिलेंगे। किसको मिलेंगे? स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है। तो अपना जो Direct Tax है जो मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ वो लिस्ट 1 में है, कस्टम ड्यूटी लिस्ट 1 में है, तो ये रेवेन्यू डायरेक्टली सेंट्रल गवर्नमेंट का है, ठीक है। लिस्ट 2 में आते हैं स्टेट के टैक्सेस, ठीक है। एंड लिस्ट 3 इसको बोलते हैं concurrent list. Now what is concurrent list? इसका मतलब है स्टेट को भी अधिकार है और सेंट्रल को भी अधिकार है उस चीज़ पे लॉ बनाने का, तो दोनों मिलके Tax लेते हैं। तो ये है GST। GST comes under concurrent list. GST पे सीजीएसटी भी लगता है जो सेंट्रल गवर्नमेंट को जाता है, एंड एसजीएसटी लगता है जो स्टेट गवर्नमेंट को जाता है। तो जीएसटी अपना आता है कॉन्करेंट लिस्ट में, जहाँ पे दोनों गवर्नमेंट को अधिकार दिए हैं Tax लगाने के। In simple words, what is the learning point? List 1 में जो भी टैक्सेस है that is absolute revenue of central government. List 2 में जो भी टैक्सेस है that is absolutely revenue of state government. And list 3 में दोनों को अधिकार दिया है, मतलब central and state can have their own law and they can levy tax accordingly, ठीक है। आप इतना लिख लो और ये एक एक लाइन जो मैंने बताया वो ध्यान में रखना। एंड अभी एज आई सेड मैं मेरे सब्जेक्ट के हिसाब से डिस्कस कर रहा हूँ, तो अभी अपन ने जो स्टार्ट किया Direct Tax वो लिस्ट 1 में आता है, कस्टम ड्यूटी भी लिस्ट 1 में आता है एंड जीएसटी लिस्ट 3 में आता है। बस उतना भी आप ध्यान में रखो। बाकी डिटेल चर्चा जब आप लॉ में पढ़ोगे चैप्टर कॉन्स्टिट्यूशन, उसमें बहुत डिटेल में है। मेरे सब्जेक्ट के लिए this is more than enough. तो अपन ने पूरा ओरिजिन से पढ़ना स्टार्ट किया कि कॉन्स्टिट्यूशन का रोल क्या है, एंड इसके बाद मैं पार्लियामेंट के ऊपर भी डिस्कशन करूंगा कि पार्लियामेंट होता क्या है, है ना। काफ़ी लोगों को पता नहीं कि पार्लियामेंट होता क्या है, तो वो भी डिस्कस करेंगे अपन।
लिख लो इतना फटाफट, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। नाउ अभी मैं आता हूँ अपने सब्जेक्ट पे, Income Tax. देखो क्या है, आर्टिकल 246। आर्टिकल 246 क्या करता है, रेवेन्यू को बाइफर्केट करता है। शेड्यूल 7 लिस्ट 1, अपना Income Tax लिस्ट 1 में आता है एंड एंट्री नंबर है 82। अच्छा, लिस्ट 1 में जो भी ड्यूटीज एंड टैक्सेस है, ध्यान से सुनना। अगेन पूछ रहा हूँ क्वेश्चन, बताओ किसके पास उसका पावर है, सेंट्रल गवर्नमेंट। ये एंट्री नंबर 82 अगेन 1 मार्क का क्वेश्चन है कि कॉन्स्टिट्यूशन में जो लिस्ट है उसमें Income Tax 82 नंबर पे आता है एंड वहाँ पे लिखा है कि आप इनकम पे टैक्स लेवी करो, ओके। एंड फिर आर्टिकल 246 क्या बोलता है, ये पूरा रेवेन्यू किसको जाएगा, सेंट्रल गवर्नमेंट। तो बोले मैं Income Tax, मैं महाराष्ट्र में पुणे में रहता हूँ, सो मैं Income Tax पुणे में दे रहा हूँ, करेक्ट, ऑनलाइन पेमेंट हो रहा है, तो टैक्स कौन से स्टेट में कलेक्ट हो, अल्टीमेटली वो पूरा पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट का है। तो collecting state is not important, ultimately it goes to central government. Ultimately किसके जाता है, वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाता है, ठीक है। तो ये लिख के रखना, उधर लिस्ट 1 के नया डायग्राम मत बनाओ, वो जो लिस्ट 1 लिखा है ना उसको नीचे कनेक्ट करके लिखो Income Tax एंट्री नंबर 82। अब ये एंट्री नंबर 82 के आगे कुछ तो भी लिखा है, ध्यान से सुनना। तो पहले आप वहाँ पे लिखो, आपने लिखा है ना लिस्ट 1, उसके नीचे लिखो downward arrow direct tax entry number 82, मतलब direct tax is the revenue of central government and वो एंट्री नंबर 82 में आता है। ना आगे देखो क्या लिखा है, entry number 82 empower central government to levy tax on income other than agriculture income. तो वहाँ पे आप लिख के रखो, नीचे लिखो आप, आपने क्या लिखा, downward arrow entry number 82 direct tax, उधर लिखो आगे ब्रैकेट में अदर देन एग्रीकल्चर इनकम। अभी इसके ऊपर बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। आप सबको ये तो पता ही रहेगा कि एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स नहीं आता है, काफ़ी लोगों ने सुना रहेगा। आज उसका आपको मैं सही लॉजिक बताने जा रहा हूँ, ठीक है ना। क्या सही लॉजिक है, यहाँ पे क्या लिखा है, income other than agri income, मतलब एग्री इनकम पे टैक्स लेवी करने का पावर सेंट्रल के पास है ही नहीं, वो पावर सेंट्रल के पास नहीं है। मतलब central can levy tax on every income other than agri income.
इसलिए एग्री इनकम एग्जेम्प्ट है। ऐसा अगर आप मान रहे तो गलत है। हाँ, मैं क्लेरिफाई कर रहा हूँ। वो पावर स्टेट गवर्नमेंट को दिया है कॉन्स्टिट्यूशन ने कि हर एक स्टेट डिसाइड करेगा कि उनके स्टेट में जो एग्री इनकम है उस पर टैक्स लेना है या नहीं लेना है, क्योंकि बहुत सेंसिटिव मामला है। India is a agriculturist country, अभी भी अराउंड 45% प्लस लोग अभी भी एग्रीकल्चर में है, करेक्ट ना। तो ये पावर स्टेट के पास है, इसलिए सेंट्रल गवर्नमेंट Income Tax नहीं लगाता है। ये प्रॉब्लम क्लियर हो गया है ना। कॉन्स्टिट्यूशन बोला कि तुम तुम्हारा देख लो हर एक स्टेट। अभी आते हैं स्टेट की बारी, तो फिर सर आपका क्वेश्चन रहेगा सर ऐसा कोई इंडिया में स्टेट है क्या जिन्होंने एग्री इनकम पे टैक्स लगाया? अ, मेरा आंसर होगा हिम्मत नहीं है। क्यों सर? अरे एग्री इनकम पे अगर टैक्स लगा दिया तो बेचारा फार्मर ऑलरेडी परेशान है, है ना। Climatic condition, government policies, these are the major two challenges in front of farmer, and जिनसे वो बहुत बुरी तरह से लड़ रहे हैं। अभी उनके इनकम पे अगर टैक्स लगा दिया ना तो उस स्टेट की जो खुर्ची है ना, सत्ता गायब हो जाएगी। तो किसी स्टेट में हिम्मत नहीं है फार्मर के ऊपर टैक्स लगाए, इसलिए फार्मर के ऊपर टैक्स नहीं है। तो लेवी का अधिकार स्टेट के ऊपर है, स्टेट को दिया गया है, बट किसी भी स्टेट में, फिर वो बीजेपी हो, कांग्रेस हो, एनी गवर्नमेंट, कितने भी गवर्नमेंट बदले, बट कोई भी गवर्नमेंट फार्मर के ऊपर टैक्स नहीं लगाएगा। इसलिए आप कभी देखना, कोई भी सरकार आने दो, बीजेपी हो, कांग्रेस हो या कोई भी हो, है ना, दे ऑलवेज सपोर्ट फार्मर्स, है ना। कोई भी पार्टी हो, they always support farmer because vote bank बहुत बड़ा है। फार्मर अभी भी इंडिया में 45 प्लस परसेंट है, तो उनके अगर अपन ने मन जीत ले तो वोट भी मिल गए, वोट मिल गए तो फिर बाकी की कहानी ख़त्म, है ना। तो पॉलिटिशियंस, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, फार्मर के हमेशा वो फेवर में रहते हैं, हमेशा they try to do as much as possible for the farmers because to get that vote we need to win their confidence, trust, तो करना पड़ता है। तो इसलिए उनके ऊपर टैक्स नहीं है। सो ये पॉइंट लर्न किया तो आई एम हैप्पी। ये ऐसे आपको जो लॉजिकल चीज़ें नहीं है आपको सही तरह से समझना है। तो बताओ एग्री इनकम का लेवी करने का पावर किसके पास है? सेंट्रल या स्टेट? स्टेट के पास। बट कोई भी स्टेट अभी उस पर टैक्स नहीं लगा रहा है, कोई भी स्टेट उसके ऊपर टैक्स नहीं लगा रहा है। तो at present agri income is exempt. ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। ठीक है, एंड तो ये अपना जो एक्ट वो 1961 में बना है, तो ठीक है, बाकी चीज़ें इट्स ओके, बस आप उधर ऐड कर दो। आगे बढ़ते हैं। नाउ अभी थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे पार्लियामेंट एंड स्टेट लेजिस्लेचर के ऊपर, थोड़ा सा, ज़्यादा डिस्कशन नहीं करूँगा। बेसिकली अ, अपन ने पढ़ा ना कि कॉन्स्टिट्यूशन पावर किसको देता है? पार्लियामेंट को देता है लॉ बनाने का। किसको देता है? पार्लियामेंट को। तो आपने मेरे से क्वेश्चन पूछना चाहिए सर वाई पार्लियामेंट? पार्लियामेंट को क्यों दिया? क्योंकि वहाँ पे दोनों लोग रहते हैं, लोकसभा एंड राज्यसभा, है ना। So Lok Sabha means lower house, Rajya Sabha means upper house. अभी लोअर हाउस अपर हाउस मतलब थिएटर में होता है ना बालकनी एंड वैसा नहीं, ये बोलने के लिए है ना, भावनाओं को समझो, नहीं तो आप इमेजिन करोगे अपर हाउस लोअर हाउस, ऐसा कुछ भी नहीं बोलना है, ऐसा कुछ भी नहीं बोलना है, ठीक है। चलो तो देखते हैं एग्जैक्टली डिफरेंस क्या है। अभी देखो, अ, लोकसभा एंड राज्यसभा, आपने नाम तो सुना रहेगा, ठीक है ना। तो डिफरेंस क्या है, अ, ध्यान से सुनना। लोकसभा का मतलब है लोअर हाउस, मतलब हम जिनको वोट देते हैं, करेक्ट ना, हम जिनको वोट लेके जिताते हैं वो होते हैं लोकसभा। एंड राज्यसभा जो है वो नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं स्टेट के, राज्यसभा, राज्य मतलब स्टेट, तो ये स्टेट का नॉमिनेटेड मेंबर, अ, पार्लियामेंट में रहते हैं। एंड लोकसभा मतलब लोअर हाउस। तो लोअर हाउस क्यों बोला जाता है सर? क्योंकि इनको आम जनता का, अ, रिप्रेजेंटेटिव माना जाता है ना, आम जनता, आम अदालत, जिसको लोअर हाउस नाम दिया। This is the logic why is called the lower house, क्योंकि आम जनता ने चुना हुआ प्रतिनिधि है और वो भी आम रहेगा, खाने का आम नहीं, जनरल रहेगा मतलब, इसलिए उसको बोलते हैं lower house. And upper house मतलब वो राज्यसभा ने नॉमिनेट किए, इसलिए उसको बोलते हैं राज्यसभा। लोकसभा में जो मेंबर्स है उनका कार्यकाल पाँच साल रहता है, जैसे हर पाँच साल का इलेक्शन होता है ना, वो मंत्री चेंज हो जाते हैं। राज्यसभा का होता है छः साल टोटल एक मिनिस्टर के लिए, मतलब, ए, टोटल, उसमें से दो दो साल के बाद one third one third retire हो जाते हैं, करेक्ट ना। तो छः साल का रहता है but one third one third हर दो साल के बाद चेंज हो जाते हैं, ठीक है। लोकसभा में आपको जाने के लिए मिनिमम एज ट्वेंटी फाइव होना चाहिए एंड राज्यसभा में मिनिमम थर्टी। तो ये एक जनरल डिटेल्स मैंने आपको बता दी है, ठीक है। अब इन दोनों का रोल क्या है? अच्छा, लोकसभा में मैक्सिमम मेंबर्स कितने हो सकते हैं? कितने हैं? फाइव फिफ्टी टू। कितने होते हैं? फाइव फिफ्टी टू एंड प्लस ट्वेंटी कौन से रहेंगे अपने? अ, फाइव फिफ्टी टू होंगे और यहाँ पे दो सौ पचास रहते हैं। कितने रहते हैं? दो सौ पचास, ठीक है। या फाइव सेवेंटी टू है, बताओ कितने हैं जरा आप नंबर मेरे को सही बताना कितना है, फाइव फिफ्टी टू या फाइव सेवेंटी टू है, ठीक है ना। तो ऐसे अलग अलग वहाँ पे सीट्स होते हैं। तो यहाँ पे फाइव सेवेंटी टू, यहाँ पे टू फिफ्टी, यहाँ पे मैक्सिमम टू फिफ्टी रहते हैं, ठीक है। अभी इसका रोल क्या है, ध्यान से सुनना। अभी पहला क्वेश्चन, राज्यसभा की ज़रूरत क्या है, है ना, ये आपने पूछना चाहिए। पार्लियामेंट में तो दोनों, पार्लियामेंट में लोकसभा राज्यसभा दोनों का इंपॉर्टेंस है। लोकसभा जो है ना वो फॉर एग्जांपल कोई एज्यूम करो, अ, जैसे कोई स्टेट है, है ना, कोई स्टेट है उसका कोई मिनिस्टर लोकसभा में है नहीं, क्योंकि सभी लॉ जो है, मतलब लोकसभा इज द मेन, जहाँ पे सब डिसीजंस लिए जाते हैं, लॉ पास किए जाते हैं, करेक्ट ना। तो राज्यसभा मतलब ये स्टेट का रिप्रेजेंटेटिव रहता है, करेक्ट ना। तो कोई फॉर एग्जांपल ऐसा हो सकता है कि, अ, सेंट्रल लेवल पे बीजेपी जी का, बीजेपी का गवर्नमेंट है, मोदी जी का गवर्नमेंट है, है अभी, लेकिन उस स्टेट में बीजेपी का गवर्नमेंट नहीं है, स्टेट में कांग्रेस का गवर्नमेंट है या किसी और का है, तो उनका वहाँ पे कौन सुनेगा पार्लियामेंट में? तो उनका एक वहाँ पे एक रिप्रेजेंटेटिव रहता है जिसको बोलते हैं राज्यसभा। तो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन बहुत सोच समझ के बनाया गया है, करेक्ट ना। दोनों लोग, दोनों लोगों को अधिकार दिए गए। अभी वो अधिकार क्या है मैं डिस्कस नहीं करूँगा क्योंकि वो मेरे सिलेबस का पार्ट नहीं है। बस मेरे सिलेबस में इतना ही लिखा है कि Income Tax एक्ट पार्लियामेंट में पास होता है, बस उससे आगे पार्लियामेंट का डिटेल आपको लॉ में मिलेगा, ये आपने पढ़ा भी रहेगा। बस एक मैं बेसिक आइडिया दे रहा हूँ कि मेरे सब्जेक्ट पॉइंट ऑफ व्यू उसका इंपॉर्टेंस क्या है, करेक्ट ना। तो उनका भी सुनने के लिए कोई तो भी चाहिए ना ऊपर, कि किसी स्टेट के ऊपर अगर लोकसभा में है नहीं तो, तो उनका सुनने के लिए कोई ना कोई चाहिए। इसलिए राज्यसभा को लाया गया ताकि उनका भी कोई सुनने के लिए ऊपर रहेगा पार्लियामेंट में, मतलब उनके साथ कोई नाइंसाफ़ी ना हो। एंड इसमें से जो टोटल 250 मेंबर रहते हैं राज्यसभा के, उसमें से 20 जो मेंबर है वो राष्ट्रपति खुद चुनते हैं। एंड यहाँ पे इलेक्शन की ज़रूरत नहीं होती है, नॉमिनेटेड मेंबर्स रहते हैं। For example Sachin Tendulkar is a member of Rajya Sabha, तो राष्ट्रपति ने उनको चुना है। बहुत सारे फिल्म एक्टर्स भी थे, if I am not wrong I think Rekha, even Vijay Mallya भी राज्यसभा के मेंबर्स थे, बट जैसे उनका कांड बाहर आ गया बेचारों ने वो छोड़ के भाग गए अनफॉर्चुनेटली। तो सचिन तेंदुलकर देखो is a member of Rajya Sabha. तो जिन लोगों ने कला, समाज सेवा इस क्षेत्र में अच्छा काम किया ना, उनको राष्ट्रपति अपॉइंट करते हैं, करेक्ट ना। उनका एडवांटेज भी है, जैसे सचिन तेंदुलकर को क्रिकेट के बारे में बहुत अच्छी जानकारी है, तो कोई स्पोर्ट्स रिलेटेड अगर पॉलिसी बनाना है, is the best person to guide, तो उनका वो एडवांटेज भी हो जाता है। So this is the, uh, difference between Lok Sabha and Rajya Sabha, ठीक है। चलो अभी पार्लियामेंट में मेन आपने अपना फोकस लोकसभा पे है, क्योंकि आपने लॉ वगैरह लोकसभा में पास होते हैं, ठीक है। अभी उनके बाद रहता है यूनियन मिनिस्टर, जिसको हम बोलते हैं, उनके पास रहते हैं मिनिस्टर्स, उसको बोलते हैं कैबिनेट मिनिस्टर। तो आपने टीवी पे सुना रहेगा, देखो कि आज कैबिनेट मिनिस्टर की मीटिंग हुई, ये वर्ड आपने सुना रहेगा। इसका मतलब क्या होता है लिख के रखना। कैबिनेट मिनिस्टर का मतलब है मेंबर्स ऑफ रूलिंग पार्टी। देखो पार्लियामेंट में लॉ पास हो गया है ना, लॉ पास होने के बाद उसका इम्प्लीमेंटेशन करता है सेंट्रल गवर्नमेंट, उसका इम्प्लीमेंटेशन कौन करता है central government. Central government is headed by prime minister of India, central government is headed by prime minister of India Shri Narendra Modi ji. अभी उनके लिए प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं कि हर एक काम करना, इसलिए दे अपॉइंट मिनिस्टर्स, जिसको बोलते हैं कैबिनेट मिनिस्टर।
Railway minister, defence minister, education minister, finance minister. जैसे अपने लिए एक ही इंपॉर्टेंट है finance minister Shrimati Nirmala Sitharaman. At present तो वही है, बीच में चेंज हो गया तो मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, ठीक है ना। मैं रिकॉर्ड करते समय तो आज वही है, अगर बीच में चेंज हो गया तो फिर एग्जाम में आपको अकॉर्डिंगली चेंज करके आंसर लिखना है, है ना। जैसे बीच में अरुण जेटली थे, बाद में वो चेंज हो गए, करेक्ट ना, तो उनकी हेल्थ खराब थी इसलिए उन्होंने वो गिव अप कर दिया था, वैसा है। अनफॉर्चुनेटली उनकी डेथ हो गई। एनीवेज मैं आपको बता रहा हूँ जस्ट। तो अभी तो कौन है? श्रीमती निर्मला सीतारमन। तो ये है कैबिनेट मिनिस्टर। तो मोदी जी खुद काम नहीं कर सकते, ये काम इनको अलाइन किया जाता है, इनको डिवाइड किया जाता है, करेक्ट। तो ऐसे मिनिस्टर्स बनाए जाते हैं एंड इनके नीचे होते हैं ऑफिसर्स, जिनको बोलते हैं ब्यूरोक्रेट्स, ब्यूरोक्रेट्स बोलते हैं ना, आईएएस ऑफिसर, वो सब यहाँ पे रहते हैं। तो ऐसे ही इंडिया में पार्लियामेंट का स्ट्रक्चर है। सो पार्लियामेंट में लोकसभा, राज्यसभा, करेक्ट ना, अपने सभी लॉज लोकसभा में पास होते हैं। उसके बाद यूनियन मिनिस्टर, अच्छा कुछ लॉ में राज्यसभा को भी अधिकार रहता है, बट मैं अपने सब्जेक्ट की बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। ये आप डिटेल में पढ़ोगे जब आप पार्लियामेंट का चैप्टर पढ़ोगे लॉ में, आपको आइडिया आएगा। देन यूनियन मिनिस्टर कौन होते हैं? मैंने कहा था मेंबर्स ऑफ रूलिंग पार्टी। तो अभी बीजेपी रूलिंग पार्टी है तो सभी कैबिनेट मिनिस्टर उनके ही हैं एंड उनको सपोर्ट करने के लिए अलग अलग मिनिस्ट्री बनाया जाता है। सो अपने लिए इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस एंड उसमें ऑफिसर्स रहते हैं, ठीक है। तो ये था एक पार्लियामेंट का सिंपल स्ट्रक्चर। आगे दिस इज हाउ इंडिया में लॉ का एडमिनिस्ट्रेशन होता है। पार्लियामेंट, उसमें रहता है कैबिनेट मिनिस्टर। तो अपने लिए कौन सा है cabinet minister? Finance ministry. Finance minister को सपोर्ट करने के लिए दो बोर्ड बनाए गए, जो शायद आपने सुना रहेगा, CBDT, central board of direct tax. तो ये क्या करते हैं? CBDT is the highest administrative authority in India. So ये टैक्स का जो इम्प्लीमेंटेशन है, एग्जीक्यूशन है, उसका पूरा अधिकार इस मिनिस्टर को दिया। तो लॉ इंप्लीमेंट करने के लिए जो जो दिक्कतें आती है वो सब ये देखती है। कौन? Cabinet ministry. And indirect tax में कौन है? Central board of indirect tax and custom. And बाकी के जो हायरार्की है उसके वो अपने कुछ काम का नहीं है, ठीक है। चलो तो अपन यहाँ तक अभी एक ब्रेक लेते हैं, करेक्ट ना। इस लेक्चर में मैंने खाली बस बेसिक इंट्रोडक्शन किया है, direct tax, indirect tax क्या होता है, लॉ कहाँ पे बनता है, पार्लियामेंट का रोल क्या है, लोकसभा राज्यसभा क्या होता है, ये बेसिक जानकारी आप एक बार रिवाइज कर लो एंड फिर अपन अगले लेक्चर से थोड़ा आगे बढ़ेंगे, ठीक है। Thank you so much.